अलो फ्रंस नमस्कार माहू सांजे आपका स्वागत है इस वीडियो सीरीज के 22nd वीडियो में और इस वीडियो का टाइटल है motivation and learning जो की CTET CDP syllabus में 22nd topic है और as usual ये वीडियो आपको दोनों English और Hindi versions में मिल जाएगा हमारे channel पे इस सीरीज के सारे इस वीडियो में मैंने सिर्फ उन topics को cover किया हुआ है जो की important है आपके exam point of view से तो इस वीडियो में पहले हम देखेंगे motivation क्या होता है फिर हम aspects, definitions and types of motivation के बार में बात करेंगे फिर देखेंगे motivation cycle क्या होता है फिर कुछ important motivation motivation theories के बार में बात करेंगे जैसे कि Maslow's theory of hierarchy of human needs David McLellan's theory of needs and theory of mastery goals and performance goals फिर हम बात करेंगे कि किस तरह से हम बच्चों को motivate कर सकते हैं in the classroom और इस वीडियो के end में हम कुछ sample questions solve करेंगे पुराने question paper से चलिए शुरू करते है तो सबसे पहले यह motivation क्या है well motivation वो reason है जिसके वज़े से हम सुबा बिस्तर से उठते हैं motivation वो कोई भी factor हो सकता है जिसके वज़े से हम पूरा दिन कुछ न कुछ करते रहते हैं जिससे कि कल सुबा जब आप उठोगे तो अभी भी आप बिस्तर में हो लेकिन आपको भूक लगने लगता है तो आपका hunger, भूक the need to get food वो आपका motivation हो सकता है जिसके वज़े से आप बिस्तर से उठ रहे हैं अगर आप काम कर रहे हो तो आपको कल सुबा उठके तयार होना है, काम पे जाना है ओफिस जाना है, तो अब आपको दोस्तों के साथ जाके खेलना चाहते हो तो the need to meet your friends the need to socialize, the need to have fun ये factors हो सकते हैं जिसके वज़े से आप कल सुबा बिस्तर से उठोगे और आप ये वीडियो क्यों देख रहे हो क्योंकि आप एक exam के लिए प्रिपेर कर रहे हो, आपको ये topic समझना है तो the need to prepare for an exam the need to understand a topic ये motivations हो सकते हैं जिसके वज़े से आप इस वीडियो को देख रहे हो अगर हमारे जिंदगे में motivation नहीं होता तो हम पूरा दिन बिस्तर में ही पढ़े रहते हैं और पूरा दिन कुछ नहीं करते हैं motivation के तीन aspect होते हैं activation, intensity और persistence activation का मतलब है कि वो date या फिर time जब आपका motivation एक्टिवेट हो जाता है intensity का मतलब है आपके motivation का level और persistence का मतलब है आपके motivation का continuity या फिर dependability जैसे कि अगर आपने official website पे notification देखा है आने वाले exam का तो तब शायद आपका motivation एक्टिवेट हो गया इस exam को लेके लेकिन intensity डिपेंड करता है कि आप इस exam के बारे में कितना serious है क्योंकि आप इस exam को बहुती seriously ले रहे हो तो आपका intensity जो है वो ज़्यादा रहेगा अगर आप इस exam के बारे में ज़्यादा serious नहीं हो तो आपका motivation का intensity काम होगा और activation और intensity के वज़े से आप अपना preparation शुरू तो कर लेते हो लेकिन किस तरह से वो preparation चलता है वो depend करता है persistence पे जैसे कि कुछ लोग क्योंकि उनका motivation का activation हो गया है और उनका intensity भी अच्छा है तो वो preparation तो शुरू कर लेते हैं लेकिन उनके motivation में persistence नहीं है continuity नहीं है तो कुछ दिन वो prepare करेंगे फिर gap होगा फिर कुछ और दिन prepare करेंगे फिर थोड़ा gap ले लेंगे फिर exam से ठीक कुछ दिन पहले शायद वो फिर से अपना preparation शुरू करेंगे तो क्या वो exam clear करेंगे ये नहीं करेंगे ये एक question mark बन जाता है तो अगर आप उनके complete preparation process को देखते हो तो उसमें इतने सारे gaps है और ये gaps जो है वो इस वज़े से है क्योंकि उनके motivation में persistence या फिर continuity नहीं है तो activation वो time या फिर date होता है जब आपका motivation activate हो जाता है intensity यानि कि आपके motivation का क्या level है और persistence का मतलब है कि आपका motivation कितना dependable है और उसमें किस तरह का continuity है motivation को लेके कई सारे theoretical definitions है लेकिन आपको सिर्फ दो चीज़ें याद रखनी है पहला है कि motivation वो कोई भी reason हो सकता है जो एक organism को move करने पे मजबूर करता है यानि कि motivation वो कोई भी factor हो सकता है जिसके वज़े से आप move करते हो और motivation arouses or creates the interest in learning which is essential for learning यानि कि motivation आपके अंदर सीखने के लिए interest को जगाता है या फिर create करता है जिसके वज़े से learning हो सकता है तो motivation के बिना learning नहीं हो सकता तो आपको सिर्फ ये तोनों चीज़ें याद रखने हैं about motivation अब हम बात करेंगे types of motivation के बार में motivation के दो type होते हैं intrinsic और extrinsic intrinsic यानि internal, extrinsic यानि external intrinsic motivation जो है वो सारे factors होते हैं जो कि हमारे अंदर से आते हैं जैसे कि हमारे basic needs, hunger, sleep या फिर हम कुछ कर रहे है out of our own interest, our own belief, our own pleasure, instinct या फिर curiosity तो ये सारे factors जो है वो हमारे अंदर से आते हैं तो इसलिए इन्हें internal motivation बुलाए जाता है extrinsic या फिर external motivation जो है वो बाहर से आता है जैसे कि मैं अगर कुछ कर रहा हूं किसी के appreciation के लिए या फिर मैं कुछ recognition सीख कर रहा हूं मुझे अवल आना है, मुझे rank देना है तो ये external recognition हो गया या फिर मुझे पैसे चाहिए, तो money या फिर मैं कुछ इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मुझे punishment avoid करना है या फिर मैं avoiding ridicule के वज़े से कुछ कर रहा हूं यानि कि दूसरे लोग मेरे चुगली करेंगे या फिर मेरे खिली उडाएंगे इसलिए मैं कुछ कर रहा हूं, तो avoiding ridicule या फिर reciprocity यानि कि मैं कुछ कर रहा हूं क्योंकि मैं expect कर रहा हूँ कि कोई और मेरे लिए कुछ करेगा तो ये quid broke वो कहलाता है तो ये सारे जो factors है ये external है तो एक statement जो कि आपको याद रखना है from an exam point of view वो ये है कि intrinsic motivation यानि internal motivation जो है वो हमेशा extrinsic motivation से ज़्यादा powerful होता है और persistent भी होता है तो ये क्यों है? तो आपका जो motivation है preparation के लिए वो 50% exam के वज़े से हो सकता है और 50% जो है ये phone के वज़े से हो सकता है अब suppose exam से पहले iPhone 15 release कर लेते हैं तो आपका iPhone 14 पे से interest उट जाता है तो इसका मतलब है कि आपका 50% जो motivation है वो यहीं पे खतम हो गया लेकिन अगर आप इस exam के लिए अपने खुद के interest के वज़े से prepare कर रहे हो तो इसका मतलब है कि 100% motivation exam के तरफ है और हमेशा internal motivation जो है वो ज़्यादा powerful होता है ज़्यादा persistent होता है और continuity भी रहता है इसमें अब हम बात करेंगे concept of motivation cycle के बारे में motivation cycle हमेशा एक need से शुरू होता है जैसे कि कल सुबा जब आप उठते हो तो आपके body को एक need होता है जो कि है energy अब body को ये फर्रकने पड़ता कि energy बनाना से आएगा फिर sandwich से आएगा इडली से आएगा फिर दोसा से आएगा body को तो सिर्फ energy चाहिए तो आपका body जो है एक feeling of hunger create करता है ये feeling of hunger जो है वो एक drive होता है और इस drive के वज़े से आप एक arousal state में पहुंच जाते हो arousal state एक thinking state होता है यहाँ पे आप सोच रहे हो कि आपको क्या खाना है क्या आपको order करना है या फिर बनाना है और इस arousal के वज़े से जो भी decision आप लेते हो उसके basis पे आप goal-directed behavior पे पहुंच जाते हो यानि कि यहाँ पे आपके decision के उपर आप काम कर रहे हो अब goal-directed behavior के बाद होता है achievement यानि यहाँ पे आपको खाना मिल गया है और आप उसे खा लेते हो तो achievement के बाद आपका जो arousal है वो reduce हो जाता है क्योंकि अब आपका hunger satisfied हो गया है तो इसका मतलब है आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि आपको क्या खाना है, कैसे खाना है तो reduction of arousal तो इस तरह से motivation cycle काम करता है और दुबारा जब आपके body को कुछ energy का need होता है तो तब ये cycle फिर से शुरू हो जाता है अब हम motivation से जुड़े हो है कुछ important theories के बारे में बात करेंगे जो सबसे practical है simplest है और easiest to understand है वो शायद Abraham Maslow का hierarchy of human needs है अब हमें human needs के बारे में क्यों बात करनी है previous slide में जब हम motivation cycle के बारे में बात कर रहे थे तो हमने देखा कि motivation एक need से शुरू होता है तो अगर हम human needs के बारे में जान लेंगे तो हम ये भी जान लेंगे कि motivation किस तरह से काम करता है तो Maslow बोलते हैं कि needs जो है वो three categories के होते हैं basic needs, psychological needs और self-fulfillment needs अगर ये सारे needs को हम एक pyramid में डालते हैं तो lowest level, जो सबसे basic level है वो है physiological needs जैसे की food, water, warmth, rest अगर आपको भूक लगता है तो food चाहिए, प्यास लगता है, पानी चाहिए ठंड लग रही है, warmth चाहिए और आप बहुत ही tired हो तो rest चाहिए तो ये सबसे basic needs होते हैं जो किसी भी व्यक्ति को motivate करते हैं और कोई भी higher level needs के बारे में सोचने से पहले हमारी ये physiological needs जो है वो fulfill होना चाहिए अब अगर आपके physiological needs fulfill हो गए तो आप next level of basic needs के बारे में सोच सकते हो जो की security और safety है अगर आपके सारे basic needs fulfill हो गए हैं तो आप psychological needs के बारे में सोचते हो जब एक बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है teenager बन जाता है या फिर young adult बन जाता है तो आप देख सकते हैं कि वो बच्चा जो है वो friends चाहता है और वो relationships के बारे में सोच रहा है और थोड़ा और बड़ा हो जाता है तो उसे intimate relationships पीचे ये तो ये belongingness और love needs होते हैं और बच्चा थोड़ा और बड़ा हो जाता है और adult हो जाता है तो अब वो काम करना शुरू कर रहता है तो अब वो esteem needs के तरफ पहुँच जाता है esteem needs में आपको career में कुछ achieve करना है कुछ accomplish करना है आप चाहते हैं कि दूसरे लोग आपको respect करें आप prestige के बारे में सोच रहा हो तो ये esteem needs, belongingness और love needs जो है वो psychological needs होते हैं और अगर आपके esteem needs भी fulfill हो गए तो आप फिर next level पहुँच आते हो that is self-actualization अब self-actualization में आप spirituality के बारे में सोच रहा हो आप अपना potential को explore करने के बारे में सोच रहा हो आप अपने creative abilities को explore करने के बारे में सोच रहा हो तो ये बहुत ही high level needs होते हैं और ज़्यादा तर जो लोग esteem needs पार कर चुके हैं यानि कि जो जिन्दगी में कुछ accomplish कर चुके हैं वो self-actualization के बारे में ज़्यादा सोचते हैं तो इस तरह से सबसे पहले हमें physiological needs, safety needs, जोकि basic needs हैं वो fulfill करने होते हैं उसके बाद हम psychological needs के बारे में सोचते हैं और highest level में हम self-fulfillment needs के बारे में हम सोचते हैं तो यह है Maslow's hierarchy of human needs अब हम बात करेंगे David McClellan के theory of needs के बारे में यह theory useful है समझने के लिए कि हमारे class में जो learners है उनको क्या motivate कर रहा है, क्या drive कर रहा है क्योंकि हर एक learner अलग है, हर एक learner different है तो अगर हम यह समझ लेते हैं कि उस learner को क्या specific need motivate कर रहा है, drive कर रहा है इस theory में थीन तरह की need के बारे में बात किया गया है need for achievement, need for affiliation, need for power need for achievement जो है, वो success के साथ connected है need for affiliation, interpersonal relationships या फिर social relationships के साथ connected है और need for power जो है, वो controlling others और influencing others के साथ connected है अब यह needs जो है, वो positive motivators हो सकते हैं या फिर negative motivators हो सकते हैं यानि कि यह need अगर on a higher level है, तो वो एक positive motivator होता है, अगर यह need at a lower level है, तो यह negative motivator होता है, जैसे कि अगर आपके class में एक learner का need for achievement, वो on a higher level है, तो वो हमेशा success के पीछे भागता है, यानि कि उसे हर एक हाल में succeed करना है, तो win at any cost उसका motor रहता है, और अगर आपके class में जो learner है, उसका need for achievement अना lower side है, तो वो हर एक उस situation को avoid करता है, जिसमें वो किसी के साथ compete करना पड़े, क्योंकि वो failure से डरता है, और वो responsibility भी avoid करेगा, क्योंकि फिर से उसको fail नहीं होना है, तो अगर participate ही नहीं करूंगा, तो failure का सवाल ही नहीं होता, तो वो negative motivator बन जाता है, यह need for achievement, इसी तरह से need for affiliation, यानि need for interpersonal या फिर social relationships, अगर एक बच्चे में ये need और higher level है, तो वो social interactions को actively seek out करता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा group projects में वो participate करना चाहता है, और जो भी उसके लोग है, जो भी उसके साथ काम करने हैं, लोग, तो उनसे वो loyalty expect करता है, वो हर एक के साथ harmonious या फिर एक cordial relationship, एक बहतर social relationship maintain करना चाहता है, अगर एक बच्चे का need for affiliation on a lower side है, तो वो individual projects में काम करना पसंद करता है, क्योंकि वो हर तरह के social interactions को award करना चाहता है, अगर एक learner का need for power जो है, वो on the higher side है, तो वो actively leader बनना चाहता है, वो लोगों को situations को control करना चाहता है, लेकिन अगर एक learner का need for power on a lower side है, तो वो as a dependent, और as a follower, और as a subordinate, वो ज़्यादा comfortable रहेगा, अगर आप इस बच्चे को एक leadership position में डाल देते हो, वो comfortable नहीं रहेगा, तो उसका learning experience जो है, वो बिगड़ जाएगा, तो इसका मतलब है, अगर हम अपने class में जो learners है, जो children है, जो बच्च उसके learning experience को customize कर सकते हैं, और learning को improve कर सकते हैं, अब हम बात करेंगे theory of mastery goals and performance goals के बारे में, ये theory ना केवल useful है अपने classroom में learners के बारे में जानने के लिए, बलकि इस theory को use करके हम अपने आपको भी जान सकते हैं, क्योंकि जब भी हम जिन्दगी में कोई भी task या फिर activity करते हैं, तो उसे हम या तो mastery goal के perspective से देख रहे हैं, या फिर performance goal के नजरे से देख रहे हैं, mastery goal का मतलब है हम उस task में, उस activity में mastery पाना चाहते हैं, expertise पाना चाहते हैं, performance goal का मतलब है हम उस task या फिर activity को सिर्फ complete करना चाहते हैं, उसमें perform करना चाहते हैं, तो अगर हमें मालुम है कि हम क इस गोल से कोई भी टास्क या फिर अक्टिविटी कर रहे हैं तो उस हिसाब से हम अपना प्रिपरेशन स्ट्राटिजी वर्किंग स्टाइल चेंज कर सकते हैं जिसे कि अगर मैं कोई exam के लिए प्रिपार कर रहा हैं और उस exam में जो मेरा goal है वो है mastery goal यानि कि मैं उस exam में जो भी subjects है उसमें मैं masterpiece पाना चाता हो तो मैं सारे subjects को in depth पढ़ूँगा लेकिन अगर मेरा goal performance goal है तो इसका मतलब है कि मैं selective study कर सकता हूँ, focus study कर सकता हूँ मैं सारे पुराने question paper खोलूँगा और देखूँगा कि किस chapters में से ज़्यादा questions आते हैं और सिर्फ उन chapters पे मैं focus करूँगा इसका मतलब हो है कि मेरा performance शायद उस exam में ठीक हो जाएगा लेकिन मैं उस exam में mastery नहीं करूँगा क्योंकि मैंने इतने सारे chapters तो छोड़ दिया है preparation से तो यह mastery goal और performance goal जो है वो positive यानि motivators हो सकते हैं या फिर negative यानि demotivators भी हो सकते हैं जैसे कि अगर मैं exam के लिए prepare करना हूँ और मेरा goal mastery goal है और मेरे पास काफी time है उस exam को prepare करने के लिए तो मैं exam के जो सारे subjects है उनको in depth पढ़ूँगा और उनमें mastery या फिर expertise हासिल कर लूँगा तो यह होता है positive motivator लेकिन अगर मुझे लगता है कि मेरे पास time नहीं है mastery पाने के लिए तो शायद यही mastery goal जो है वो demotivator बन जाता है क्योंकि वो मुझे यह कहता है कि मेरे पास इतना time नहीं है कि मैं in depth, in detail सारे subjects को पढ़ पाऊँ तो शायद इस साल मैं exam नहीं लूँगा तो exam से मैं drop out हो जाऊँगा इसी तरह से अगर मेरा performance goal का हिसाब से देख रहा हूँ exam को तो अगर मेरे पास time है prepare करने के लिए to perform well in the exam तो मैं prepare करूँगा और exam ले लूँगा तो यह हुआ positive motivator लेकिन अगर उसी exam के लिए मुझे लगता है कि मेरे पास काफी time नहीं है कि मैं उस exam के लिए adequate तेयारी कर पाऊँ और मुझे लगता है कि मैं exam में शायद fail हो जाऊँगा तो यह performance goal जाए वो demotivator बन जाता है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इस साल exam नहीं लेना चाहिए मैं अगले साल exam ले लूँगा तो इस साल में drop out हो जाऊँगा तो इस तरह से mastery goals and performance goals जो है वो positive motivators भी बन सकते है या फिर negative demotivators भी बन सकते है next हम देखते हैं कि किस तरह से हम बच्चों को motivate कर सकते हैं in the classroom जैसे कि हमने पहले भी discuss किया हुआ है हर एक learner different होता है हर एक बच्चा अलग होता है तो इसका मतलब है कि हर एक learner का एक अलग ही motivation हो सकता है तो हमें कोई भी motivation theory यूज़ करके हमारे class में जो learners है उनको assess कर लेना चाहिए ताकि हमें बता चले कि उनका specific motivation क्या है और इसके basis पे हम teaching learning process को adapt कर सकते हैं to meet the needs of the specific learner next motivation एक continuous process होता है अब motivation एक बार एक बच्चे को मिल गया तो इसका मतलब यह नहीं कि वो continuously वो motivation को maintain कर सकता है जैसे कि हमने discuss किया motivation के तीन aspect होते है activation, intensity और persistence तो persistence का मतलब है कि हमें ध्यान देना चाहिए कि motivation एक continuous level पे maintain कर सके नहीं तो हम देख सकते हैं कि उस बच्चे के activities में उसके interest में जो है gaps हो सकते हैं तो हमें यह ध्यान में रखना चाहिए कि हम continuously बच्चों को या फिर learners को motivate करते रहें next हमें learners के personality type को समझ लेना चाहिए कुछ learners leaders हो सकते हैं, कुछ learners followers हो सकते हैं तो अगर हमें उसनके personality type के बारे में एक idea मिल जाता है तो हम classroom में जो activities हो रहे हैं, उनको properly customize कर सकते हैं ताकि उनके learning को हम maximize कर सके, उनको engage करके रख सके in the classroom next, सिर्फ motivation से success नहीं मिलता, क्योंकि success के लिए कुछ skills, tools, techniques भी ज़रूरी होते हैं तो इसका मतलब है कि हमें बच्चों को या फिर learners को ये tools, skills और techniques भी सिखाने होंगे, जिसके तूरू वो successful हो सके जैसे कि अगर हम एक बच्चे को motivate करना चाहते हैं कि वो mathematics में successful हो तो motivation के अलावा उस बच्चे के जो basic mathematics skills है, उनने भी हमें strong बनाना होता है next, set shared goals and expectations, यहाँ पे focus है shared पे, यहनि कि अगर आप एक learner को बताते हो कि उसके goals और expectations क्या है तो यह एक तरह का autocracy या फिर dictatorship हो जाता है, लेकिन अगर आप learner के साथ discuss करते हो कि उसके goals क्या होनी चाहिए, आपके क्या expectations है, उसके क्या expectations है तो यहाँ पे shared goals and expectations की बात हो रही है, democracy की बात हो रही है तो यह shared goals and expectations के तरह, आप यह ensure कर सकते हो कि learner ownership लेता है उस goals और expectations के और उनके अनुसार वो काम करता है next, give a sense of autonomy, यानि कि अगर एक learner को लगता है कि वो decision making process में involved नहीं है, उसको कोई भी independence नहीं है तो उसका interest नहीं रहता उस classroom में या फिर उस session में तो हमें ensure करना चाहिए कि learners को a sense of autonomy, a sense of independence जो है, वो feel करा है उनको लगना चाहिए कि हम भी decision making process में involved है और ये learning process के लिए बहतर होता है next, हमें consistent और immediate feedback देना चाहिए and coaching देना चाहिए learners को खास कर कि अगर हम young learners के साथ deal कर रहे है क्योंकि अगर young learners कुछ errors कर रहे हैं, कुछ mistakes कर रहे हैं तो अगर हम उन्हें immediately और promptly correct नहीं करते हैं उनको immediate feedback नहीं देते और coaching नहीं देते constant feedback and coaching देना होता है next, praise and admiration are big motivators आपने देखा होगा, अगर आप छोटे मुचे को थोड़ा praise कर देते हो तो वो बहुत ही proud feel करते हैं और उनका जो effort है वो increase हो जाता है तो praise और admiration जो है, ये बहुत ही बड़े motivators होते हैं खास कर के young learners को तो इनका हमें भरपूर इस्तमाल करना चाहिए in the classroom next, जो भी theory हम सिखा रहे है in the classroom वो real life से connected होना चाहिए तो ये meaningful और contextual learning की बात हो रही है यहाँ पर next, allow learners the freedom to make mistakes जैसे कि हमने previous एक और वीडियो में discuss किया हुआ था errors जो है, वो learning का एक हिस्सा होता है errors और mistakes के तुरू भी हम बहुत कुछ सीख सकते हैं तो learners को एक independence रहना चाहिए कि वो mistakes कर सके, errors कर सके और वो mistakes and errors के लिए उन्हें punish नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि वो errors और mistakes के तुरू भी बहुत कुछ सीख सकते हैं next, आपके classroom में जो learners है, जो बच्चे हैं वो अलग-अलग तरह के background से आते हैं यानि कि उनके अलग-अलग तरह के capabilities हो सकते हैं अलग-अलग तरह के interest हो सकते हैं अलग-अलग तरह के learning speeds हो सकते हैं तो हमें यह ensure करना चाहिए कि सारे बच्चों को हम engage करके, challenge करके रखे in the classroom ताकि उनका interest बनाए रहे तो यह है कुछ points on how to motivate children in the classroom यह सारे points बहुत ही simple है, basic है और common sense पे based है तो आप इस वीडियो को यहीं पे pause करके यह सारे points को एक और बार पढ़ लीजेगा अब हम कुछ sample questions सॉल करेंगे पुराने question paper से पहला है, which of the following factors affects learning अब यहाँ पे चार statement दिये गए है अगर चारो statements को हम पढ़ते हैं तो यह चारो statement correct है और जो factors इन चार statements में mentioned है चारों के चारों learning को effect करते हैं और अगर हम answer choices को देखते हैं तो कोई भी choice में 1, 2, 3 and 4 नहीं है तो up to 3 statements हम select कर सकते हैं answer choices के हिसाब से अब यहाँ पे हमें identify करना है कि 3 strongest statements कौन से हैं जो learning को effect कर सकते हैं तो पहला है motivation of the learner दूसरा है maturation of the learner और चौता है physical and emotional health of the learner अब यहाँ पे देख सकते हैं कि statement 1 जो है वो learner के साथ connected है statement 2 भी learner के साथ connected है और statement 4 भी learner के साथ connected है अब statement 3 teaching strategies यह भी definitely learning को effect करता है लेकिन teaching strategies teacher के साथ ज़्यादा जुड़ा हुआ है learner के साथ नहीं तो यहाँ पे क्योंकि 3 statement learner के साथ जुड़े हुए हैं तो हम 1, 2 और 4 को answer मान सकते हैं तो यहाँ पे option 2 1, 2 and 4 correct answer है which one of the following statements about motivation and learning is correct यानि motivation और learning के बारे में इन में से कौन सा statement correct है पेला है learning is effective only when the students have intrinsic motivation यानि की a desire to learn from inside यानि internal motivation तो learning ज्यादा effective होता है अगर एक learner जो है वो internally motivated हो खुद अंदर से motivated हो तो यह correct statement है next learning is effective only when students are extrinsically motivated by external factors यह गलत है क्योंकि अगर हम learner को externally motivate कर रहे है कुछ reward दे के कुछ बहला पुसला के तो इसके तुरू learning effective नहीं हो सकता तो यह incorrect है next motivation does not have any role to play in learning यह absolutely incorrect है क्योंकि motivation बहुत ही important role play करता है in teaching and learning next learning is effective only when students are motivated using external rewards यह भी extrinsic motivation की बात कर रहा है तो यह भी गलत स्टेटमेंट है जैसे कि हमने इसी वीडियो में discuss किया हुआ है अगर मैं आपको एक external reward देता हूँ extrinsic motivation देता हूँ जैसे कि एक iPhone 14 तो आपका शायद motivation उस phone को लेके जादा है ना कि वो exam या फिर उस activity को लेके और कल एक नया model release हो जाता है तो आपको उस motivation पे से interest निकल जाता है क्योंकि आप आपको नया model चाहिए तो इसका मतलब है कि आपका जो overall motivation है वो भी कम हो जाता है तो इसका मतलब है कि अगर आप कोई भी activity को internal motivation के वज़े से कर रहे हो तो वो ज़्यादा effective होता है अगर कोई भी activity जैसे कि learning अगर आप external rewards और external motivation की वज़े से कर रहे हो तो वो कम effective होता है तो statement 1 जो है वो correct है जैनि कि इस में answer options में एक source of motivation है और एक type of motivation को भी बताया गया है तो हमें identify करना है कि कौन सा pair जो है वो correctly matched है अभी यह बहुत ही simple question है क्योंकि यहाँ पर curiosity, appreciation from peers, praise of teacher, trophy in match यह सारे जो source of motivation है हमें इन्हें identify करना है कि यह कहां से आ रहे है क्या यह internally आ रहे हैं या फिर externally आ रहे हैं internally आ रहे हैं तो यह intrinsic motivation होते हैं externally आ रहे हैं तो extrinsic motivation होते हैं तो पहला है curiosity curiosity एक internal feeling होता है हमारे अंदर से आता है curiosity तो curiosity is an intrinsic motivation यह correct है appreciation from peers appreciation, recognition यह सारे जो है वो external होते हैं क्योंकि यह दूसरे लोगों से आ रहा तो इसका मतलब है यह extrinsic motivation है, intrinsic नहीं next, praise of the teacher praise of the teacher, again appreciation के तरह यह भी एक teacher से आ रहा है externally आ रहा है, यह बच्चे के अंदर यह फिर learner के अंदर से नहीं आ रहा है, तो यह extrinsic motivation है, intrinsic नहीं next, trophy in a match trophy in a match, एक reward हो सकता है यह फिर recognition है, जो कि बाहर से आ रहा है यह भी internal feeling नहीं है तो यह भी extrinsic है, intrinsic नहीं तो इसका मतलब है कि सिर्फ curiosity जो है, वो intrinsic motivation है बाकि सारे extrinsic motivation है तो option one correctly matched है तो correct answer यह है which of the following belief is likely to keep a student motivated for future attempts यहनी कि इन में से कौनसा एक belief है जो एक learner को motivate करके रखेगा for future attempts अब यहां पर यह चारो statement अगर हम पढ़ते हैं तो इस में से तीन statement negative statements है और एक statement एक positive statement और फिर positive belief है तो हमें identify करना है कि यह positive statement कौनसा है अब इस question को समझने के लिए हम mastery goals और performance goals का theory को भी use कर सकते हैं क्योंकि अगर हम believe करते हैं कि कोई भी subject को हम master कर सकते हैं उसमें expert बन सकते हैं तो वो mastery goal हमारे लिए एक positive motivator बन जाता है और अगर हम believe करते हैं कि कोई भी activity में हम perform कर सकते हैं या फिर उसमें performance नहीं कर सकते हैं उसको complete नहीं कर सकते हैं तो यही mastery goals और performance goals demotivators बन जाते हैं तो यहां पर हमें identify करना है कि positive statement positive belief कौनसा है पहला है I am not intelligent and my effort won't make any difference to my ability तो यह negative statement है क्योंकि इसने already give up कर दिया है कि मुझे यह subject नहीं आएगा मैं intelligent नहीं हूँ और मैं effort डालूंगा तो भी कुछ इसमें difference नहीं आएगा तो यह एक negative statement है next I am capable of doing the given task if I put in the required effort in my attempts यानि कि यह बन्दा जो है यह विक्ती जो है यह बोल रहा है कि मैं यह कम कर सकता हूँ अगर मैं थोड़ा effort डालूंगा तो मैं इसे complete कर सकता हूँ तो यहाँ पर mastery या फिर performance का जो भी उसका goal है तो उसमें वो believe करता है तो यह एक positive statement है next I am an unlucky person and my luck never favors my success in the given task तो यहाँ पर वो बोल रहा है कि मैं already unlucky हूँ और मैं कुछ भी करूँगा मेरा luck ऐसा है कि मुझे success नहीं मिलेगा तो यह एक negative statement है next I lack the ability to do well in science and it is beyond my control to change it तो यहाँ पर mastery goals की बात हो रही है तो वो बोलता है कि science जो है वो मेरे बस की बात नहीं है तो मैं कुछ भी करूँ मैं science में पास नहीं होंगा तो यह एक negative statement है तो इस में से सिर्फ एक ही statement positive है वो है statement two तो यह correct answer है क्योंकि I am capable of doing something and I can put in the effort अगर एक व्यक्ति ऐसा believe करता है तो वो future में भी वो motivated रहेगा Children can be encouraged to become intrinsically motivated learners by doing which of the following यहनि अगर हमें ensure करना है कि बच्चे जो है वो intrinsically motivated हो internally motivated हो तो इस में से कौन सा approach वो useful है पहला है giving rewards for encouragement अब rewards जो है वो external या फिर extrinsic motivators होते हैं तो यह intrinsic motivation तो नहीं है तो यह answer नहीं हो सकता next, punishing them to avoid making mistakes अब जैसे कि हमने इस वीडियो में और पहले एक और वीडियो में discuss किया हुआ है errors और mistakes जो है वो learning का एक हिस्सा होते हैं हम errors और mistakes से भी कुछ सीख सकते हैं तो punishing kids यहनि उनको punish करना क्योंकि वो कुछ mistakes कर रहे हैं, errors कर रहे हैं यह correct approach नहीं हो सकता next, learning from the mistakes made during the learning process without any negative penalty यहनि कि जो गलतियां जो errors या फिर mistakes हम कर रहे हैं सीखने के दोरान उन गलतियों से भी हम कुछ सीख सकते हैं without any negative penalty यहनि वो गलतियां करने के वज़े से हमें कोई punishment नहीं मिल रहा है तो यह एक correct approach है और इसके तुरू हम बच्चों को encourage कर सकते हैं कि वो सीखे और mistakes करें तो कोई परवा नहीं है वो mistakes को हम correct कर सकते हैं errors को correct कर सकते हैं तो इस तरह से हम learning को encourage कर रहे है और बच्चें को internally motivate कर रहे है तो intrinsic motivation encourage करने के लिए यह correct approach है और last वाला है encouraging teacher attention to performance by special achievers within a classroom यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि teacher जो है जो special achievers in the classroom है यानि कि जो gifted children है उनको teacher special attention दे रही है यानि कि बाकी बच्चे जो है वो demotivate हो जाएंगे क्योंकि उनको teacher का attention नहीं मिल रहा है तो यह एक तरह का partiality हो गया तो यह correct approach नहीं हो सकता यह teacher का एक correct behavior नहीं है तो यहाँ पे सिर्फ statement 3 that is learning from mistakes made during the learning process without any negative penalty यह एक अच्छा तरीका है एक अच्छा technique है learners को intrinsically motivated learners बनाने के लिए तो यह correct answer है और इसी के साथ हम इस वीडियो को conclude करेंगे आपके कुछ questions या फिर feedback है तो नीचे comment section में डाल दीजे और मैं आप से फिर से मिलता हूँ बहुत ही जल्द इस series के अगले वीडियो में till then take care, stay safe